एग्जाम्पल 9.4 करते हैं। A force of 5 newton gives a mass m1 an acceleration of 10 meter per second square and a mass m2 an acceleration of 20 meter per second square. देखो यहाँ पर क्या दिया आपको कि एक 5 न्यूटन का फोर्स है और उस फोर्स से जब m1 मास पर उस फोर्स को लगाया जाता है तो वो कितना acceleration प्रोड्यूस कर रहा है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर का। और जब वही फोर्स यानी कि 5 न्यूटन का ही फोर्स जब m2 मास पर लगाया जा रहा है तो जो acceleration हो रहा है उस ऑब्जेक्ट में, उस मास में, वो है आपका 20 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। अब आपसे यहाँ पूछा है what acceleration would it give if both the masses were tied together. यदि दोनों मासेस को जोड़ दिया जाए यानी दोनों ऑब्जेक्ट को मिला दिया जाए, एक साथ बांध दिया जाए, तब वो कितना acceleration देगा, क्या कितना देगा, 5 न्यूटन मास। तो सबसे पहले तो तुमको m1 और m2 निकालना होगा। तो यहाँ पर हम लिख लेंगे गिवन में क्या क्या है, ठीक है। गिवन में हमारे पास दिया हुआ है यहाँ पर सबसे पहले m1 हमें निकालना है यहाँ पर, ठीक है, और इधर हमें m2 भी निकालना है, राइट। और जो हमें फोर्स है वो दिया हुआ है हमें 5 न्यूटन का, प्लस हमको यदि मास हम कह रहे हैं m1 तो उसका हम acceleration क्या लिख लेंगे a1। फोर्स में हमने क्यों नहीं लिखा एफ वन, क्योंकि फोर्स कॉमन है तो हमने सीधा एफ लिखा है, राइट। तो ए वन की वैल्यू कितनी दी है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। इधर भी फोर्स ऑब्जेक्ट 2 में भी फोर्स तो 5 न्यूटन है, लेकिन जो ए टू की वैल्यू दी है वो कितनी दी है, 10 मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। तो पहले हमारा एम वन और एम टू निकालना है, तो फार्मूला हमारा है F is equal to M into A, ठीक है। तो F is equal to M one into A one कर लिया हमने, ठीक है, ऑब्जेक्ट ए के, ऑब्जेक्ट 1 में। अब यहाँ पर हम क्या करेंगे, मास निकालना है तो एम वन की वैल्यू जाएगी F upon A one. F हमारा दिया है 5, ए वन दिया है हमारा 10, तो एम वन की वैल्यू कितनी आ गई, ज़ीरो पॉइंट टेन फाइव ज़ा फिफ्टी, तो zero point five zero K G, right. इधर हम ए टू की वैल्यू, एम टू की वैल्यू निकालेंगे। एम टू के लिए हम क्या करेंगे, एम टू इक्वल्स हो जाएगा आपका एफ अपॉन ए टू, तो एफ दिया है अगेन 5 और यहाँ पर दिया है आपका मास 20, सेकंड केस में आपका मास है 20, यहाँ पर मैंने, अ, acceleration 20 दिया हुआ है, तो यहाँ पर आपका 20 आ गया। अब फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी, फाइव वन ज़ा, अब इसको आप डिवाइड करोगे वन अपॉन फोर को तो क्या आएगा आपका ज़ीरो पॉइंट फोर टू ज़ा एट आ जाएगा, ठीक है। 4 से आपने डिवाइड किया 1 को तो क्या है 10 हो गया, फोर टू ज़ा एट, टू ज़ीरो फोर फाइव ज़ा, राइट। तो zero point two five kilogram यह हमारा m2 की वैल्यू आ गई। तो हमारे दोनों मासेस की वैल्यू आ गई। अब हमको निकालना है कि जब दोनों मासेस को हमने एक साथ बांध दिया और उस केस में जो acceleration है वो कितना है, ठीक है। When both masses, both the masses m1 and m2 were tied together, तो पूछा आपसे then a is equal to what, acceleration क्या होगा। तो यहाँ पर देखो हमारे पास F की वैल्यू तो वही है, 5 न्यूटन है, राइट, लेकिन यहाँ पर जो मास है वो क्या है, m1 प्लस m2 को ऐड करके आएगा। m1 का मास है हमारा 0.50 और m2 का मास है 0.25, तो जो मास आए हमारा दोनों का कंबाइंड मास वो क्या आ गया 0.75 किलोग्राम, राइट। अब यहाँ पर हमें क्या निकालना है, acceleration निकालना है। तो F इक्वल्स होता है आपका m मल्टीप्लाई A, तो A हो जाएगा आपका F upon A, F upon M, right. तो यहाँ पर हम निकाल लेते हैं इसको। तो यहाँ पर हमारा acceleration क्या होगा, F की वैल्यू हमारे 5 और M की वैल्यू है 0.75। डेसिमल हटाया हमने, दो ज़ीरो आ गए ऊपर, राइट। फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव, ज़ीरो और ज़ीरो आ गया। अब यहाँ पर क्या आ गया, फाइव थ्री ज़ा फिफ्टीन और फाइव टू ज़ा टेन और ज़ीरो, तो ट्वेंटी अपॉन थ्री आ गया। अब थ्री से इसको डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, थ्री सिक्स ज़ा एटीन, डेसिमल लग जाएगा, ज़ीरो आ गया वहाँ पर, टू ज़ीरो फिर से आ गया, थ्री सिक्स ज़ा, तो अगेन टू ज़ीरो बच जाएगा। तो ये नंबर है 6, वो यहाँ पर रिपीट हो रहा है, तो हम क्या लिख लेंगे 6.67। तो हमारा यहाँ पर जो acceleration आ गया, जब दोनों मासेस को हमने बांध दिया है और सेम फोर्स उन पर अप्लाई हुआ है, तो कितना acceleration हो जाएगा, A is equal to six point six seven metre per second square. ये हमारा आंसर यहाँ पर आ जाता है, ठीक है। तो आई होप अच्छे से समझा होगा। पहले हमने m1 की वैल्यू निकाली है, फिर m2 की, फिर दोनों को मिला करके m आ गया और फिर हमारा a आ गया। तो इस तरह से हमारा ये कंप्लीट आंसर आ जाता है। आई होप समझ में आ गया होगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.